हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, जिस वैकेंसी का आपको था बहुत दिनों से इंतजार, फाइनली वो वैकेंसी आ गई। जी हाँ, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी ssc ने लेटेस्ट वैकेंसी ऑफर कर दी है mts पोस्ट की, जो कि मल्टीटास्किंग स्टाफ। तो आज के इस वीडियो में बात करें हम इसी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में, क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन कौन इसको अप्लाई कर सकते हैं, किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। तो लेट्स डू इट. दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अभी तो हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर ले, अगर आपको गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन, प्राइवेट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन सब टाइम नहीं चाहिए तो। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, जिससे नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, कोई जॉब आपसे मिस नहीं होगी। दोस्तों बात करते हैं इस वैकेंसी के बारे में। दोस्तों mts यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ, जो भारत सरकार के बहुत सारे ऑफिसेस होते हैं हर स्टेट में, उसमें मल्टीटास्किंग स्टाफ रखे जाते हैं जो कोई भी काम कर सकते हैं। तो उस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली जाती है और इस पोस्ट को बहुत ज़्यादा वेट किया जाता है साल भर में, और बच्चे इसके लिए बहुत ज़्यादा प्रिपेयर भी करते हैं कि हमें इस पोस्ट के, क्योंकि इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बहुत ही कम होती है, नॉर्मल होती है, इसलिए ज़्यादा लोग इसको अप्लाई भी करते हैं। तो जानते हैं इस डिटेल्स के बारे में। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, जो कि जो, जो आपकी ये वैकेंसी है ये मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल पोस्ट के लिए, तो इसमें टेक्निकल रिक्वायरमेंट आपको बिल्कुल नहीं है। तो जो डेट आपकी स्टार्ट हो रही है वो 5 फरवरी 2021 से स्टार्ट हो रही है और लास्ट डेट आपका 21 मार्च 2021 तक। आपको ऑनलाइन सबमिट करने का लास्ट डेट भी इक्कीस, 21 मार्च 2021 है और आपको ऑनलाइन पे, फीस पेमेंट करने का भी टाइम आपको जो है थोड़ा सा एक्सटेंड किया गया है। कभी-कभी होता है कि लास्ट टाइम में बहुत दिक्कत करता है सर्वर वगैरह, तो 23 मार्च किया गया है। अगर आप ऑफलाइन चालान डाउनलोड करते हैं, कई लोग होता है ना कि बैंक से जमा करते हैं जो ऑनलाइन पेमेंट नहीं कर पाते, तो उसके लिए दिया गया है 25 मार्च 2021 तक। जो एग्जाम्स के डेट दिए गए हैं वो फर्स्ट पेपर का आपका एग्जाम दिया है 1 जुलाई 2021 से लेकर 20 जुलाई 2021 तक, और जो सेकंड पेपर होगा उसका टेंटेटिव, टेंटेटिव टाइम जो दिया गया है 21/11/2021 में। दोस्तों बात करते हैं वैकेंसीज़ की, तो वैकेंसीज़ की जो डिटेल्स है वो नोटिफाई नहीं की गई है। ये आप जो ssc की साइट पर लॉगिन करके वहाँ पे कैंडिडेट सेक्शन में जाकर वहाँ पे आप चेक कर सक चेक कर लेंगे कुछ दिनों बाद कि वहाँ पे कितनी स्टेट में कितनी वैकेंसीज टोटल नोटिफाई की गई हैं। दोस्तों बात करते हैं रिजर्वेशन की, तो रिजर्वेशन में जो नॉर्मल क्राइटेरिया है S C, S T, O B C के लिए, जनरल के लिए, सारे रिजर्वेशन इसमें अप्लीकेबल्स होंगे जो भी नोटिफाइड किए जाते हैं कि विथ इतने वैकेंसी में इतने परसेंट आपको जनरल के लिए, इतने ओ बी सी के लिए और इतने आपका एस सी, वो सारी चीज़ में अप्लीकेबल होंगी। दोस्तों एज लिमिट, एज लिमिट जो काउंटिंग होगी ये होगी आपकी 1 जनवरी 2021 से। इसमें आपकी दो कैटेगरी हैं, एक है 18 ईयर्स से 25 ईयर्स तक, यानी 18 से 25 ईयर्स, और सेकंड कैटेगरी आपकी है 18 ईयर्स से 27 ईयर्स तक। दैट मीन्स कि आपकी जो जन्मतिथि होनी चाहिए वो ये दो एक नाइनटीन नाइन्टी सिक्स से पहले की और 1/1/2003 के बाद की नहीं होनी चाहिए आपकी 18 ईयर्स से 25 ईयर्स वाले में। अगर आपके 18 ईयर्स 27 ईयर्स अप्लाई करते हैं तो उसमें आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है 2/1/1994 से पहले की या एक एक दो हज़ार तीन के बाद की आपकी नहीं होनी चाहिए। बात करते हैं रिलैक्सेशन की, तो जो एज पर गवर्नमेंट के नॉर्म्स हैं सारे गवर्नमेंट जॉब्स के लिए उस सारी चीज़ें इसमें अप्लीकेबल्स होंगी। एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर्स, ओ बी सी के लिए three years, P W D unreserved के लिए ten years, P W D O B C के लिए thirteen years, P W D S C S T के लिए फिफ्टीन ईयर्स। एक्स सर्विसमैन की जो क्राइटेरिया होती है रिलैक्सेशन के डिफरेंट कैटेगरीज में, वो सारी चीज़ें इसमें अप्लीकेबल होंगी। बात करते हैं दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो ये एकमात्र ऐसी वैकेंसी ssc की जिसमें लोग ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं, क्योंकि इसको जो जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होता है बहुत ही कम होता है, केवल टेंथ पास इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो आप किसी भी बोर्ड से अगर आप टेंथ क्वालिफाई किया तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। दोस्तों इसको अप्लाई कैसे कर सकते हैं, तो अप्लाई करने का फॉर्मूला बिल्कुल सिंपल है। आपको ssc की जो ऑफिशियल साइट है S S C dot N I C dot in वहाँ पर जाना है। वहाँ पर आप जाके इसको अप्लाई कर सकते हैं। जो भी क्योंकि सारे एप्लीकेशन जो हैं आज की डेट में ऑनलाइन ही अप्लाई हो रहे हैं, तो अभी आपका ऑनलाइन ही अप्लाई होगा। दोस्तों बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की, तो जो जनरल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए एप्लीकेशन फ़ीस जो हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। बाकी जो एस सी एस टी और वोमेन्स है उनके लिए फ़ीस में एग्जाम्प्ट है, यानी फ्री है, उनको कोई फ़ीस पेमेंट नहीं करना है।
फ्री है।
दोस्तों बात करते हैं एग्जामिनेशन का, जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। दोस्तों ssc के जो एग्जामिनेशन होता है, ये वाला mts का एग्जाम, ये दो पार्ट्स होता है, paper first and paper second. तो बात करते हैं पहले पेपर, पेपर की, यानी पेपर फर्स्ट की, जो कि आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, जिसमें आपके सब्जेक्ट्स होंगे जनरल इंग्लिश जो 25 मार्क्स का होगा, जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग आपका 25 मार्क्स का, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड आपका 25 मार्क्स का और जनरल अवेयरनेस आपका 25 मार्क्स का। टोटल ये आपके 100 क्वेश्चंस होंगे जो 90 मिनट्स में होंगे, आपको करने होंगे। ये सारे आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होते हैं, जो कि एक क्वेश्चन होगा उसके चार या पांच ऑप्शंस होंगे और जिसको आपको करेक्ट करना होगा। इस तरह का भी पेपर होता है आपका ये। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इसमें माइनस मार्किंग होती है, यानी 0.25 मार्क्स की माइनस मार्किंग है। मीन्स अगर आपका कोई क्वेश्चन गलत होता है तो उसके बदले में आपका नंबर कट जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा कि इससे पेपर वैसे ही करिएगा कि आपके नंबर ना कटे, कि कम से कम जितने नंबर आपको आए तो उतने तो आए, उसमें से माइनस नहीं होने चाहिए। नहीं तो होता क्या है, कई लोग चलो हंड्रेड में से हंड्रेड सारे कर देते हैं, भले वो तुक्का लगा लेते हैं, लेकिन इसमें तुक्का नहीं चलता है। आप कॉन्फिडेंट हो तभी आप इसको सॉल्व करें। बात करते हैं पेपर सेकंड की, तो पेपर सेकंड आपका डिस्क्रिप्टिव टाइप्स होगा। डिस्क्रिप्टिव टाइप्स मीन्स क्या होगा, आपको पे-, पेपर पे लिखना होगा पेन के माध्यम से, जो उसमें आपका शॉर्ट एसे होगा, लेटर इन इंग्लिश होगा और एनी लैंग्वेज, जो आपने लैंग्वेज फॉर्म में फिल किया होगा कि कौन सा लैंग्वेज आप प्रीफर करते हैं, हिंदी में या इंग्लिश में या जो भी रीजनल लैंग्वेज है उसमें आप, उसमें आप अपना ये फॉर्म कर सकते हैं। ये भी आपका थर्टी मिनट्स का होगा टोटल और फिफ्टी मार्क्स मैक्सिमम जो मार्क्स ऑफर किए जाएंगे फिफ्टी मार्क्स किए जाएंगे। बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन पेपर्स के, जो क्वेश्चन पेपर्स हमारे आएंगे उसमें क्या-क्या आएंगे। तो जो पहला पार्ट होगा आपका जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, इसमें सिंपल से आपके क्वेश्चन आएंगे जो आपके नॉर्म न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड होंगे, जनरल इंग्लिश होंगे, जो बिल्कुल मैट्रिकल, मतलब हाई स्कूल लेवल का होगा, ज़्यादा आपको इसमें इशू नहीं आएगा। बात करते हैं इंग्लिश लैंग्वेज की, तो इसमें आपके जो वोकेबुलरी चेक की जाएगी, ग्रामर आपका चेक किया जाएगा, सेंटेंस आपका होगा, सिनोनिम्स होंगे, एंटोनिम्स होंगे, करेक्ट यूजेस होंगे, ये, ये सारे आपको चेक किए जाएंगे। बात करते हैं जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, इसमें आपको visualisation, problem solving, analysis, judgement, decision making, visual memory, discrimination, observation, relationship, concepts, figure, classification, arithmetical number series, non verbal series, इस तरह के आपको क्वेश्चन सारे पुटअप किए जाएंगे। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड जो आपका थर्ड, थर्ड ऑप्शन होता है, इसमें आपके arithmetic problem, percentage, profit and loss, interest, ये सारे क्वेश्चन आपके पुटअप किए जाएंगे। जनरल अवेयरनेस जो नॉर्मल एक जीके होता है कि हमारे करंट इन्वायरमेंट में आज की डेट में क्या हो रहा है, इसकी नॉलेज चेक करने के लिए आपको क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे। दोस्तों सबसे important point mode of selection, selection कैसे होगा, सबको सबको यही जानना होता है कि आखिर हमारा सिलेक्शन किस प्रोसेस से होगा। तो देखिए दो दोस्तों दो पेपर होगा आपका, पार्ट फर्स्ट पार्ट सेकंड। तो दोनों पार्ट को कंबाइन करके जो भी नंबर आपने ऑब्टेन किए हैं, क्योंकि जो पेपर सेकंड है केवल क्वालिफाइंग नेचर का है, उसका ज़्यादा इशू नहीं है, लेकिन दोनों नंबर को जोड़कर लास्ट में मेरिट लिस्ट जनरेट होगी। अब मेरिट लिस्ट जनरेट होने के बाद जिस स्टेट में आपने अप्लाई किया हुआ, क्योंकि ये जब अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपसे स्टेट भी पूछेगा कि आप किस स्टेट से अप्लाई करना चाहते हैं, तो जिस स्टेट में आपने अप्लाई किया होगा, फिर जो आपकी एबिलिटी होगी उसके अकॉर्डिंग उस स्टेट में उस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसीज है, और उसके बाद रिजर्वेशन होने के बाद तब आपके मेरिट लिस्ट में आपके नाम आएंगे। इस तरीके से आपके इसका सिलेक्शन होता है, पूरा प्रोसेस है जिसमें आपको शॉर्टलिस्ट किया जाता है, तब जाकर आपको फाइनल आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपको अपॉइंटमेंट ऑफर कर दी जाएगी। तो दोस्तों ये था पूरा डिटेल्स आपका mts पोस्ट के लिए। फिर भी मेरा एक सजेशन है कि मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस, अ, जो नोटिस है इसका लिंक शेयर कर दे रहा हूँ, वहाँ से जाकर आप उसको डाउनलोड करके पूरा एक बार नोटिस जरूर पढ़ लें कि कोई ऐसा पॉइंट जो है मिस ना हो जाए। जैसे होता क्या कि हम ऑनलाइन अप्लाई करने जा रहे हैं तो कभी फोटो के साइज में मिसमैचिंग हो जाती है, कभी कुछ डॉक्यूमेंट्स हम गलत सबमिट कर देते हैं तो हमारा एप्लीकेशन जो रिजेक्ट भी हो जाता है। तो कम से कम हम इतने मेहनत जिस एग्जाम के लिए कर रहे थे उसका एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं होना चाहिए एटलीस्ट, तो हम सारे rules and regulation proper follow, follow कर लें। तो इसलिए आप इसको ज़रूर एक बार स्टडी करें, फिर आप इसके लिए अप्लाई करें। और हाँ, अप्लाई जल्दी करें, लास्ट डेट का वेट मत करें। कभी कभी होता है क्या कि लास्ट डेट का हम वेट करते हैं और उस टाइम पे सर्वर पे प्रॉब्लम आती है, नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं और हम फिल करना रह जाते हैं, फिर बोलते हैं कि अफसोस करते हैं कि नहीं हमने फिल नहीं कर पाए। इसलिए टाइम अभी बहुत है, एक ऑलमोस्ट वन मंथ का टाइम है, इसको आप प्रॉपरली फिल करके अप्लाई कर लें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो को पसंद आई हो तो पसंद एक लाइक तो जरूर बनता है, साथ ही कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा हो। इसके अलावा अगर आपको ऑनलाइन फॉर्म को सबमिट करने में कोई इशू आ रहा है, कोई दिक्कत आ रही है, तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे पूछ सकते हैं। और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर करें ताकि वो लोग भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर ले, क्योंकि बहुत सारे लोग इस जॉब को सर्च कर रहे होते हैं तो उनको भी हेल्प मिल जाएगी। तो पूरा वीडियो देखने के लिए प्यारपूर्वक धन्यवाद।